नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपनी यूटूब चैनल पर मैं हूँ आपके साथ नायत्री दोस्तों आज आप इस दोडियों के माध्यों से जानेंगे प्रोटीन के बारे में कुछ अस्पेशल प्रोडक्ट के बारे में इसका नाम है नुट्रिशाज अस्ट्रॉव जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि प्रोटीन सरीर के लिए बहुत महत्यपून है और प्रोटीन सरीर के स्वस्त भड़ियों वा मसल्स के लिए आभश्यक होता है और सबसे महत्यपून होता है प्रोटीन मसल्स को बनाता है और मेंटीन करता है और मरमत करता है और मसल् करती है हमारे सरीर के लिए जैसे बच्चों के साविक दिकास के लिए फिटनिस के लिए चलने फिरने दौडने के लिए स्किन के लिए, बच्चों को उठाने के लिए, इम्मिनुटी के लिए, भारी चीज़ों को उठाने के लिए, कई बीमारियों से बचाओ के लिए, यहां तक कि अपने आपका वजन को जिनने के लिए मसल्स चाहिए होता है और जिन्देगी में मार्तिपून चीज़ होती है मसल्स मसल्स के लिए मार्तिपून है प्रोटीन तो जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि मार्केट में बहुत सारे प्रोटीन प्रोडक्ट अभलेबल होते हैं लेकिन जो सबसे बिस्ट उत्तंग वाल्योधी का प्रोटीन होता है वो होता है सोया आईसॉलेटिड प्रोटीन तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं नीट्रुसाग अश्ट्राविल प्रोडाट के बारे में उनको जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि हमें कितनी मात्रा में प्रोटीन की आवगता होती है प्रोटीन के नियमित मरमत और मेंटेन के लिए सरीर के वजन अनुसार हर एक किलो ग्राम पर एक ग्राम प्रोटीन रोजाना चाहिए यानि अगर आपका वजन साट केजी वजन है तो 60 ग्राम प्रोटीन प्रोजाना चाहिए ये तो केवल मसल्स का रख रखाव और मरमत के लिए है बताया है और यदि मसल्स को बढ़ाना है तो यानि जो बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं तो उन्हें इस मात्रा से 1.5 गुना या 2.5 जादा प्रोटीन के आवसकता होती ह है यानि 60 केजी वजन विक्ति को मसल्स बढ़ाने के लिए 90 ग्राम या 120 ग्राम प्रोटीन डेली लेना पड़ेगा तो यह समझ सकते हैं कि प्रोटीन कितना लेना है और जैसा कि अब भी मैंने बताया है कि प्रोटीन कौन से लेना है? सोया आइसोलेटेड प्रोटीन और सोय दूपॉंट कंपनी का कहां मिलेगा प्रोटीन जी बिल्कुल न्यूट्रिशाज प्रोडाइट में है यह जो सोया आइसो लेटेट का प्रोटीन है वो ड्यूपॉंट अमेरिका का ही डाला हुआ है तो जान लेते हैं इसकी विशिस्ताइं और क्या-क्या फैदे है इसके एक स आनि प्लांट बेस प्रोटीन है और यह नॉन जीयमो हाई क्वालिटी वाले सोया बिन से बना है और इसमें प्रीबायोटिक फाइवर भी है त्योंकि प्रोटीन को पचाने और आफ्सोंसन के लिए फाइवर की आफसता होती है इसमें अधिरिक चिनी नहीं है इसलिए यह चिनी तिसीहत को नुकसान भी पहुँचाती है इसमें कॉलेस्टरोल भी नहीं होता है और यह भारत की फूड की सबसे बड़ी ऑथिरिटी फशाई द्वरा परमानित है इसमें एंटी ऑक्सिजन से भरपूर बेलजियम से रियल कोक्वा पॉडर मिला कर डाला गया है और फ प्रोटीन के इस तरह की पैकेजिंग में बेचती है इसे किसी भी तरह का बाहरी संकरमन से फुरच्छा रखता है प्रोटीन इसके हाथों तुवारा पानी या कंतगी लगने का चांच नहीं होता है और इसे गिरने तूटने या खुलने का डर नहीं आता है यह हमारी यात् प्रोटा के लिए भी उप्यूप्त रहेगा और इसे नापने के भी आपसक्तार नहीं होती है बस इसका एक सेसे मिला सकते हैं क्योंकि यह नपे नपाई सेसे आते हैं अगर इसका सैंपल किसी को देना हो या टेस्ट करवाना हो तो भी यह बैटर रहता है यानि इसे कम मातर मेगल बीचना हो तो भी यह पैकेजिंग सही रहती है इसकी मुख्य फैदे हम देख लेते हैं हमारे सरीर में मसल्स बनाने में वा कायम रखने में मदद करता है यह मेटाबॉलिजम को बढ़ाता है हमारे सरीर के फैट को कम करता है और पाचन और गट के हेल्थ को बैटर करत है और हमें यह त्रिप्ति पदान करता है यानि अगर हम इसे पे लें तो हमें काफिर टाइन तक भूखने लगती है इसलिए इसका उप्योग नास्ते में किया जाता है और यह सरीर में मसल्स और फैट के अनुपाद के बनाया रखने में मदद करता है यह बालों और टोचा के लिए भी अच्छा होता है इसमें सरीर को एलकाइन बनाने में मदद करता है और यह इम्मिनोटी के लिए भी बहुत नावकारी है तो यह था हमारा निर्ट्रिजाद अस्ट्रागरी प्रोडाइट प्रोडीन के बारे में अगर यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस तरह की और भी निर्ट्रिजाद के वीडियो लेकिया होंगी इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना खूले मिलते हैं नेक्ट्ट वीडियो के साथ तब तक की लिए नमस्ते